आज हम यहाँ पर कंपेयर करेंगे OnePlus 11R का Stock Camera versus यहाँ पर OnePlus 11R में गूगल कैमरा। चला कर देखेंगे यहाँ पर कितना डिफरेंस आता है दोनों की इमेज में और वीडियो क्वालिटी में। साथ में चेक करेंगे इसके portrait, close up shots, two X और वन एक्स। आपको यहाँ पर गूगल कैमरे में कोई वाइड एंगल का ऑप्शन नहीं मिलता, तो हम वाइड एंगल को स्किप करेंगे, वो हम बाद में ऐड कर देंगे। सो गाइस स्टार्ट करते हैं हम पहले इसके वन एक्स शॉट से। यहाँ पर एक कैसे हम परफॉर्मेंस निकाल के देता है। सो गाइस ये है इसके यहाँ पर मेन कैमरा से वन एक्स पर फोटो। आप चेक कर सकते हैं कि दोनों में क्या डिफरेंस है। यहाँ पर फर्स्ट जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है वो इसका भाई ब्राइटनेस का। यहाँ पर जो मेन कैमरा है वन प्लस का Stock Camera, वो यहाँ पर ज़्यादा ब्राइट फोटोज कैप्चर करता है, बट यहाँ पर जो हमारा गूगल कैमरा वो ज़्यादा ही कलर शो कर देता है। ये मुझे देखने को मिला है इसमें। ये दोनों के यहाँ पर पीसी में आप चेक कर सकते हैं, दोनों में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है अभी लैपटॉप में। एक जो डिफरेंस है दोनों कैमरा में ये है कि जो वन प्लस का वो ज़्यादा वाइड एरिया कैप्चर करता है, बट यहाँ पर गूगल कैमरा थोड़ा कम एरिया कैप्चर करता है as compare to OnePlus के Stock Camera से। तो आपके सामने यहाँ पर दोनों इमेज आप चेक कर सकते हैं। तो चेक करते हैं इसका टू एक्स यहाँ पर कैसा काम करता है। तो टू एक्स में भी यहाँ पर जो गूगल कैमरा है वो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देता है और Stock Camera है वो भी आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पर परफॉर्मेंस निकाल कर देगा। बट जो मेन आती है भाई कलर डिफरेंस की, वो आप चेक कर सकते हैं कि दोनों ही फ़ोन से मैंने यहाँ पर फ्लावर की एक फोटो ली थी और बैकग्राउंड में आपको ग्रीन कलर देखने को मिलने वाली है वॉल, बट जो रियल जो यहाँ पर कलर है यहाँ पर वन प्लस ने ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पर शोकेस किया है, बट जो यहाँ पर गूगल कैमरा है उसने यहाँ पर ज़्यादा डार्क यहाँ पर कलर कर दिया, मतलब कि ज़्यादा यहाँ पर सेचुरेशन को ऐड कर दिया है, मतलब ज़्यादा ही ग्रीन कर दिया है। और ऐसे चेक कर सकते हैं आप इसमें एक रेड फ्लावर के अंदर यहाँ पर रेड इसने ज़्यादा रेड कर दिया है, और जबकि यहाँ पर वन प्लस के कैमरे ने यहाँ पर नेचुरल टोन की तरफ ये रखा है। तो दोनों में आपको यहाँ पर ये डिफरेंस देखने को मिल जाएगी। ये टू एक्स पर है, सो टू एक्स में पर जो फोटो देखने में आपको यहाँ पर गूगल कैमरा का अच्छा देखने लग रहा होगा, क्योंकि इसके अंदर जो कलर्स हैं वो थोड़े ज़्यादा हैं, बट यहाँ पर जो वन प्लस का है वो नेचुरल साइड पर ये कलर फोटो कैप्चर करता है थोड़ी। यहाँ पर हमने कुछ पोर्ट्रेट यहाँ पर कैप्चर किए थे, ह्यूमन पोर्ट्रेट। आप चेक कर सकते हैं कि वन प्लस के अंदर आपको काफ़ी ब्राइट फोटो देखने मिलेगी जो सोशल मीडिया फ्रेंडली होगी। वहीं बात करें इसमें हम गूगल कैमरा की, तो उसने यहाँ पर थोड़ा क्लोजअप शॉट लिया यहाँ पर पोर्ट्रेट के अंदर भी, और वन प्लस ने यहाँ पर थोड़ा वाइडर एंगल में पोर्ट्रेट शॉट यहाँ पर लिया है, जबकि यहाँ पर दोनों सेम डिस्टेंस पर थे। और यहाँ पर पसंद आया हमें वो यहाँ पर वन प्लस के पोर्ट्रेट शॉट्स हैं वो ज़्यादा अच्छे देखने को लगते हैं, ज़्यादा ब्राइट देखने को लगते हैं। कुछ यहाँ पर क्लोजअप शॉट्स हैं, आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पर दोनों के यहाँ पर फोकस काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पर कर लिया था फोटोज़ के अंदर, और यहाँ पर जो क्वालिटी इमेज की वो भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है दोनों ही में। बट यहाँ पर जो डिफरेंस आता है वो मेन कलर की आता है। यहाँ पर गूगल कैमरा है वो ज़्यादा ही सेचुरेशन कलर यहाँ पर ये कर देता है, बट यहाँ पर जो वन प्लस का कैमरा है वो ओवरऑल एक बैलेंस कलर की तरफ यहाँ पर ये रखता है। जो यहाँ पर जो कलर्स होंगे आपको यहाँ पर आई प्लीजिंग हो गई। आप चेक कर सकते हैं कि फ्लावर्स के फोटो यहाँ पर कितने अच्छे निकल के आए हैं दोनों ही यहाँ पर इमेजेस में, बट यहाँ पर वन प्लस के यहाँ पर थोड़े नेचुरल साइड की तरफ आए हैं, जो अपनी मैं आंखों से देख सकता था उसी कलर्स के टोन में यहाँ पर वन प्लस के Stock कैमरे ने यहाँ पर फोटोज कैप्चर किया है। और आप चेक नेक्स्ट चेक कर सकते हैं यहाँ पर एक, एक क्लोजअप फोटो है एक लीव का। यहाँ पर जो लीव है ज़्यादा डार्क ग्रीन कर दिया है गूगल कैमरा ने, बट यहाँ पर वन प्लस का Stock Camera है उसने यहाँ पर लीव को नेचुरल साइड रखा है जो यहाँ पर रियल में देखने को मिल रहा था। तो ये यहाँ पर दोनों में डिफरेंस है दोनों के कलर के अंदर। अब बात करेंगे इसकी हम आगे जाके वीडियोज़ की।
सो गाइज़ यहाँ पर रिकॉर्ड हो रही है गूगल कैमरा से 4K 60 frame पर सेकंड में। इसका फोकस चेक करिए कितना फोकस है इसका। हमें इसमें टैप टू फोकस करना पड़ता है हर बार, जब जाकर ये फोकस करता है। फोकस नहीं करता अब भी, अब करा फोकस इसने। सो ये इसका फोकस है और स्टेबलाइजेशन कैसा है वो भी चेक करिए। और जो मेरी ऑडियो आ रही है ना वो कैसी आ रही है वो भी आप चेक कर सकते हैं। ये कुछ इसका यहाँ पर हाँ गूगल कैमरा का आता है वीडियो रिकॉर्ड का। और अब जाते हैं हम थोड़े फ्लावर के पास और चेक करते हैं इसकी यहाँ पर फोकसिंग करता है कि नहीं करता है ये। सो कर लिया इसने ऑटोमेटिक फोकस, यहाँ भी ये कर लेगा या नहीं करा इसने, यहाँ तो कर लिया इसने को। और इधर भी इसने कर लिया है, इधर भी इसने कर लिया है। पास जाते हैं तो करता है ये, इधर नहीं करा इसने, इधर भी नहीं करा इसने भी। तो कुछ ऐसा मिलता है आपको गूगल कैमरे का कैमरा। पास जाते तो फोकस करता है ये, दूर से नहीं करता है। ये कुछ यहाँ पर लीव्स हैं, कलर्स के सारे वो देखो। और वीडियो यहाँ पर लैग तो नहीं हो रही है, वो भी चेक करने एक बार आप। सो गाइज यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है वन प्लस का डिफ़ॉल्ट कैमरे से 4K 60 frame पर सेकंड में। और क्वालिटी देख लो कैसी आ रही है। इसमें इंस्टॉलेशन में आपको पता लग जाएगा इंस्टॉलेशन कैसा है। एक आप फोकस चेक करते हैं, फोकस कैसी है इसमें, और जाते हैं फ्लावर के पास। सो ये कुछ यहाँ पर इसका लीव आ गई, लीव पे तो सबने आप कर लिया, गूगल कैमरे ने यहाँ पर नहीं किया था। और इसके यहाँ पर ये फ्लावर है, यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा फोकस कर लिया इसने और दूर से फोकस कर लेता है। इसके अंदर आपको जूम मिल जाता है, आप इसमें जूम कर सकते हैं one X, two X, three X, ten X तक आप इसमें जूम कर सकते हैं, जबकि आप यहाँ पर गूगल कैमरे में टू एक्स तक ही जूम कर सकते हैं। और फोकस भाई काफ़ी शानदार ये करता है और काफ़ी इसमें अच्छे फ्रेम रेट ये रिकॉर्ड कर रहा है देखो अभी, और दूर से ये फोकस कर लेता है। जैसे कि हमारे ये फोकस है, इसने ऑटोमेटिकली यहाँ पर फोकस किया है। काफ़ी अच्छा इसकी फोकसिंग स्पीड है। साथ में क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं कैसी आ रही है। ये लीव है, ये कुछ ही पेड़ है। सो यहाँ पर ये है OnePlus 11R का कैमरा और ऑडियो कैसी है वो भी आप बताओ। सो गाइज ये थे कुछ यहाँ पर Google camera versus OnePlus के Stock Camera के शॉर्ट्स। अभी जो आप आगे देख रहे हैं ये सब भी आते हैं वन प्लस के Stock Camera से। तो आपको कुछ यहाँ पर कुछ अंदाज़ा ले जाएगा क्वालिटी का कि यहाँ पर जो वन प्लस है अपने इलेवन आर के अंदर किस क्वालिटी के यहाँ पर जो कैमरा है वो यूज़ करती है और प्रोसेसिंग है वो किस तरह की आती है।
मुझे पर्सनली बताऊँ तो मुझे यहाँ पर वन प्लस का Stock Camera ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पर काफ़ी अच्छी यहाँ पर इमेज कैप्चर करता है, थोड़ी यहाँ पर ब्राइटर इमेज रखता है ताकि आपको यहाँ पर बाद में एडिट ना करनी पड़े और काफ़ी अच्छी तरीके से नेचुरल कलर यहाँ पर रखता है। वहीं बात करें गूगल कैमरा की, वो थोड़े यहाँ पर सेचुरेटेड कलर यहाँ पर कर देता है, बट उसके यहाँ पर कह सकते हैं कि इमेज क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बट कलर का यहाँ पर थोड़ा पंगा पड़ जाता है। नहीं तो यहाँ पर जो वन प्लस का Stock Camera है वो काफ़ी अच्छी यहाँ पर फोटोज़ कैप्चर करता है। सो ये था यहाँ पर पूरा कंक्लूजन आपने देख लिया। और जो वीडियो क्वालिटी है, वीडियो क्वालिटी में यहाँ पर वन प्लस का Stock Camera ही जीत जाता है, क्योंकि उसकी जो माइक क्वालिटी वो ज़्यादा अच्छी है, फोकसिंग ज़्यादा अच्छी है, साथ में स्टेबलाइजेशन वो भी आपको अच्छा देखने को मिलता है। और कलर्स तो आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि दोनों में क्या डिफरेंस है। जहाँ पर वन प्लस है थोड़ा नेचुरल कलर यहाँ पर शो करता है और जहाँ पर गूगल कैमरा है वो थोड़े सेचुरेटेड यहाँ पर कलर ये शोकेस कर देता है। अभी यहाँ पर ये गूगल कैमरा की अपडेट है, आगे नेक्स्ट अपडेट आएगा तो उसके बारे में हम आगे बात करेंगे।